फ्रेंड्स, आज की वीडियो में बात करूंगा biological hazard के रिगार्डिंग। अब फ्रेंड्स, आप कोई सी भी इंडस्ट्री में काम कर रहे हो, वहाँ पे कोई ना कोई biological hazard होगा। नॉट ओनली इंडस्ट्री, आप कंस्ट्रक्शन एक्टिविटीज़ में अगर काम कर रहे हो तो वहाँ पे भी biological hazard कुछ ना कुछ होगा। फ्रेंड्स, इसी के रिगार्डिंग मैं बात करूँगा, चाहे वो कोरोना virus ही क्यों ना हो, ये हमारा biological hazard है। लेकिन फ्रेंड्स, हमें थोड़ा, थोड़ा समझना होगा कि biological hazard है क्या। So friends, biological hazard are organic substance. अब ऑर्गेनिक सब्सटेंस क्या है इसको मैं ब्रीफली बताऊंगा। एंड microorganism ये क्या होता है इसको भी मैं बताऊंगा। Then pose a little threat of the health humans and other living organism. अब देखो फ्रेंड्स, ह्यूमन को biological hazard से कौन से खतरे हो सकते हैं और ये कैसे स्प्रेड होता है, इसको हम थोड़ा बेसिक से समझेंगे फ्रेंड्स कि microbes are tiny living things that are found all around us. अब देखो माइक्रोब्स क्या होता है ये मैं आपको ऑर्गेनिक एंड जो हमारा microorganism है इसमें आपको बताऊंगा। अब देखो माइक्रोब्स क्या बोलता है कि बहुत ही स्मॉलेस्ट पार्टिकल में होता है। अब कैसे ये ऑल अराउंड अस, मतलब फॉर एग्जांपल कि डस्ट भी जो होता है बहुत ही ज़्यादा स्मॉलेस्ट पार्टिकल में होता है। अगर वो स्प्रेड हो रहा है वो हमें दिखाई नहीं देगा, कभी-कभी वो हमारे आँख में नाक में चला जाता है, ठीक है। रीज़न क्या है, बहुत ही स्मॉलेस्ट है, उसको हम देख नहीं सकते। अगर उसको आप माइक्रोस्कोप में देखोगे तो आपको क्लियरली दिखेगा कि ये डस्ट पार्टिकल है या फिर virus का कोई पार्टिकल्स है। तो फ्रेंड्स, इसी में बात करूंगा कि शुगर्स, ये हमारा क्या है, ऑर्गेनिक सब्सटेंस, ठीक है। नेक्स्ट लिपिड्स, अमीनो, ये सब हमारा एसिड एंड प्रोटीन्स, ये सब हमारा ऑर्गेनिक सब्सटेंस है। सेम बात करूंगा मैं microorganism, जिसमें हम bacteria बोल सकते हो आप, फंगस बॉडी में जो होता है ये भी क्या है, microorganism, एलिज या फिर एलर्जी बोल सकते हो, प्रोटोजोआ एंड virus, चाहे कोई भी virus हो, कोरोना virus हो या कोई भी और, और भी जो जितने virus हैं वो हमारा microorganism है। थोड़ा इसी को और समझते हैं biological hazard फ्रेंड्स कि biological hazard can pose a risk for workers in variety of way. अब बात आ रही है कि इंडस्ट्री में वर्कर काम कर रहे हैं, अब उनको कैसे स्प्रेड करेगा, कैसे उस पर वहाँ पे वर्कर को इम्पैक्ट करेगा, पीपुल चाहे वर्कर हो या फिर पर्सन हो। तो microorganism क्या बोलता है कि इंडस्ट्री में अगर हम केमिकल यूज़ कर रहे हैं, हो सकता है वहाँ से हमारा जो हजार्डस वेस्ट निकलेगा, जनरेट होगा। अब वो डिपेंड करता है कि उसको हम कैसे डिस्पोज कर रहे हैं, तो ये भी एक तरीका है।
कौन सी इंडस्ट्री आपकी, उस इंडस्ट्री में कौन सा केमिकल यूज़ हो रहा है, कौन सा वेस्ट हजार्डस वेस्ट निकल रहा है, क्या वहाँ से जनरेट नहीं होगा? ठीक है, तो कुल मिला के bacteria भी जनरेट होगा वहाँ पे। तो इस प्रकार से biological hazard फैलने का चांसेस ज़्यादा है। फॉर एग्जांपल के लिए बात करूँ लेबोरेटरीज, जहाँ पे भी लैब है वहाँ पे highest highest degree of the risk है। अब कैसे, अगर लैब में काम हो रहा है, फॉर एग्जांपल के लिए कोई भी हम प्रैक्टिकल एनालिसिस कर रहे हैं किसी भी एमएसडीएस के रिगार्डिंग, तो वहाँ पे सबसे ज़्यादा पॉसिबिलिटी है स्प्रेड होने का microorganism. फ्रेंड्स, मैं बात करूंगा other example of the biological hazard. अब biological hazard का एग्जाम्पल कैसे आप समझोगे कि ये biological hazard है, कैसे स्प्रेड हो रहा है। So workers with animals, common सी बात है, इंसान को जानवरों से प्यार होता है। आपने देखा होगा बड़े बड़े सोसाइटी में जाइए, उनको डॉग पालने का बहुत शौक है। तो डॉग में क्या होता है कि हो सकता है कि स्प्रेड होने का biological hazard. अब डॉग किधर पे जा रहा है, क्या कर रहा है, क्या खेल रहा है, क्या मालूम। अगर हो सकता है कि हम किसी जानवर को अपने घर पे ला रहे हैं, तो एक चांस हो गया biological hazard जो भी है अभी मैंने डिस्कस किया स्प्रेड होने का। एक रीज़न है working with animals, other handling waste material. अब आप इंडस्ट्री में काम कर रहे हो, आपके इंडस्ट्री में वर्क साइट पे पूरा कचरा हजार्डस वेस्ट निकल रहा है, कटिंग, ग्राइंडिंग, वेल्डिंग, ठीक है, केमिकल भी यूज़ हो रहा है, आप उसको एक कहीं पे डंप कर रहे हो, वहाँ से जनरेट होगा। ये बहुत ही कॉमन सी बात है, ये जनरेट हो रहा है, हम उसको प्रॉपरली डिस्पोज नहीं कर रहे हैं, तो एक रीज़न हो गया handling waste material. And another बात करूंगा friends, working with people who might be infected. अब देखो कोरोना virus को एग्जांपल ले सकते हैं यहाँ पे। अब फॉर एग्जांपल के लिए मेरे बाजू वाले को कोविड है, उसको वो स्प्रेड है, उसको इन्फेक्शन है किसी चीज़ का, उसके साथ मैं काम कर रहा हूँ, उसको हो सकता है virus है, फंग, फंगस है, ठीक है, उसको कुछ एलर्जी की डिसीज़ है, ठीक है, उसके कांटेक्ट में मैं अगर आता हूँ तो एक रीज़न हो गया कि वो स्प्रेड हो रहा है। अभी कोरोना virus जो डॉक्टर ट्रीट कर रहे हैं, ट्रीटमेंट दे रहे हैं, क्या उनको स्प्रेड नहीं हो रहा? उनको भी हो रहा है। तो वर्किंग विद इन्फेक्टेड पीपल, तो एक रीज़न ये हुआ। अब biological hazard ऐसे स्प्रेड हुआ, थोड़ा सा और हम थोड़ा ब्रीफली समझते हैं कि example of common occupational infection. अब देखो इसके साथ कुछ ऑक्यूपेशनल डिजीज़ भी होगा, इन्फेक्शन होगा, वो कौन से हो सकते हैं? Anthrax. देखो Anthrax की बात करूँ, नेचुरल ये हमारा एनिमल में ही होता है, ये सीरियस इन्फेक्शन होता है। अब ये कैसे स्प्रेड होगा? एक लाइफ साइकिल है, इंसान को जानवर से प्यार है, जानवर को मिट्टी घास में खेलना पसंद है। तो अब क्या हो रहा है कि जानवर किस तरह से कहाँ पे लिव कर रहा है, सर्वाइव कर रहा है, उधर से सर्वाइव करने के बाद इंसान के टच में आ रहा, then उसके पास तक ये स्प्रेड हो रहा है Anthrax, ठीक है। This is a सीरियस इन्फेक्शन, अब देखो सीरियस Anthrax क्या बोलता है कि कैसे स्प्रेड होगा, अगर गलती से भी आ गया, spore the form by the anthrax bacteria. अभी एक क्या है, एक bacteria है। अब bacteria बोले तो virus, नेचुरली सॉइल, देखो बेसिकली क्या होता है, मिट्टी से जनरेट हुआ, कहाँ पे गया, इन मतलब जानवरों के थ्रू गया, जानवर के पास मच्छर बैठ गया, मच्छर के थ्रू, ठीक है, वो मच्छर कहाँ पे बैठा, इंसान पे भी बैठ सकता है कहीं, मतलब एक प्रकार से स्प्रेड हो रहे हैं, साइकिल हमारी चल रही है, ठीक है। दुनिया भर के जानवर हम यूज़ करते हैं, गोट हो गया, कैटल हो गया, सीप हो गया, ठीक है। तो ये सब हमारे रीज़न है स्प्रेड होने के Anthrax. अनदर बात करूँगा friends, hepatitis B and C. अब देखो फ्रेंड्स, ये बहुत ही थोड़ा डेंजर टाइप की डिसीज़ है। अगर ये हो गया फॉर एग्जांपल के लिए कि आपको हेपेटाइट बी और सी हो गया, सी की कंडीशन में आपका किडनी लीवर पूरा डैमेज कर सकता है। So friends, hepatitis refers to an inflammatory condition of the livers. आपके लीवर्स को डैमेज कर सकता है, लीवर से रिलेटेड आपको डिसीज हो जाएगी। Commonly cause by the viral infection, इसको भी हम वायरल इन्फेक्शन बोलते हैं, but there are other people cause the hepatitis. So for example के लिए मेडिकेशन, ड्रग्स, टॉक्सिक्स, अल्कोहल जो भी यूज़ कर रहे हैं, ये सब हमारा किस में आएगा, हेपेटाइटिस। सो फ्रेंड्स, ये भी डिसीज़ होती है किससे, virus, biological hazard है। अब देखो biological hazard ये कोई शॉर्ट टर्म के लिए नहीं है, लॉन्ग टर्म डिसीज़ है, जनरेट होगी यहाँ पे। सो हेपेटाइट बी और सी जो है ये वेरी डेंजरस है, हम इसको देख नहीं सकते। बस हमें ये समझना है कि जो biological hazard है, फॉर एग्जांपल के लिए आपकी इंडस्ट्री में biological hazard जनरेट हो रहा है, वो कहीं ना कहीं स्प्रेड होगा, वहाँ से कहीं कोई ना कोई दिक्कत होगी। फॉर एग्जांपल के किसी एक इंडस्ट्री के वर्कर को कोरोना virus होता है तो उसके थ्रू पूरे इंडस्ट्री को क्वारंटाइन होना होगा, ऑब्वियसली इंडस्ट्री बंद होगी, लॉस होगा। तो यही हमारा है biological hazard. तो हमें थोड़ा समझना है कि biological hazard है क्या। फॉर एग्जांपल के लिए आप इंटरव्यू के लिए जाओगे ना तो एक क्वेश्चन हो सकता है, what is the biological hazard, आपको मालूम होना चाहिए कि ऑर्गेनिक कंपोनेंट क्या होता है एंड microorganisms क्या होता है, उसमें आपको समझ में आना चाहिए। बस बेसिक आपको समझना है, पूरी केमिस्ट्री नहीं पढ़नी है। देन आपको बेसिक फंडामेंटल मालूम है as a E H S officer, safety supervisor, बस आपको नॉलेज होना चाहिए biological hazard के regarding. So friends, I hope आपकी वीडियो जरूर समझ में आया होगा। आज के लिए थैंक यू। मैं मिलता हूँ फ्रेंड्स आपको नेक्स्ट वीडियो में।